अगर आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिला है और वो किसी रीज़न से सस्पेंड हो गया, जिससे आप समझ सकते हैं कि वो आपकी ही गलती की वजह से हुआ है और आप चाहते हैं कि उसी domain name में आपको फिर से गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिले, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। 100% गारंटी तो नहीं होती, पर एक कोशिश ज़रूर होती है जिससे आपको सेम डोमेन के ऊपर फिर से गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल सकता है। इसके चांसेस बहुत ज़्यादा है। कुछ आपको टिप्स बताऊंगा, कुछ पॉइंट्स बताऊंगा जिससे आपको सेकंड टाइम में गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाए। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, मिस बिल्कुल भी ना करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और वेलकम है आपका techno vedant चैनल में। अब मैं आपको सबसे पहला पॉइंट बताता हूँ। कुछ ऐसी चीज़ें होती है गूगल एडसेंस में जो हम जानबूझ के करते हैं कि हमारी अर्निंग ज़्यादा हो और गूगल उस चीज़ को ट्रैक कर लेता है और उसी की वजह से आपका गूगल एडसेंस का अकाउंट सस्पेंड हो जाता है। तो आपको सेकंड टाइम में एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो गलती आपने पहले करी थी उसको रिपीट ना करें, या फिर आपने कोई कॉपीराइटेड मटेरियल डाला है तो उसको जल्दी से जल्दी डिलीट कर दे। सस्पेंड होने से पहले डिलीट करते तो डेफिनेटली सस्पेंड नहीं होता, पर बाद में आप उसे डिलीट कर सकते हैं। आप उसकी पूरी गाइडलाइन पढ़े कि गूगल एडसेंस की गाइडलाइन एक्चुअल में है क्या और उसमें से आपने कौन सी ऐसी मिस्टेक करी है। अब उसके लिए आपको गूगल में जाना है, गूगल एडसेंस गाइडलाइंस लिखना है। यहाँ पे आपको जो लिंक मिलेगा इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से फ्रेंड्स आपको सारी पॉलिसी के बारे में पता लग जाएगा कि किस रीज़न की वजह से आपका अकाउंट सस्पेंड हुआ है। अगर आपको इंग्लिश समझने में प्रॉब्लम आती है तो यहाँ से जस्ट आपने इसे कॉपी करना है। उसके बाद आप गूगल ट्रांसलेट में जाके इंग्लिश टू हिंदी या फिर आपकी जो भी लैंग्वेज है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं जिस पे आप ट्रांसलेट करना चाहते हैं, और जो कंटेंट आपने कॉपी करा है उसको आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे और उसके बाद ये आपकी लैंग्वेज में ट्रांसलेट हो जाएगा। इससे आपको ये तो पता लग जाएगा कि आपका गूगल एडसेंस का अकाउंट किस रीजन से सस्पेंड हुआ है, तो सेकंड टाइम आपने उस चीज़ का ध्यान जरूर रखना है। अब चलते हैं हम अपने सेकंड पॉइंट की तरफ। सेकंड पॉइंट में friends Google web master tool, जिसे आप गूगल सर्च कंसोल कहते हैं, उसके अंदर जाके आपने अपनी उस वेबसाइट के सारे एरर्स को सॉल्व करना है। अगर आपको ये नहीं पता कि आप एरर्स को सर्च कैसे करेंगे, कैसे फाइंड करेंगे, तो मैं आपको वो तरीका भी बता देता हूँ। आपने गूगल में जाके गूगल सर्च कंसोल लिखना है। फर्स्ट लिंक पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे स्टार्ट नाउ लिखा है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये डैशबोर्ड इसका ओपन हो जाएगा। अपनी वेबसाइट को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे अगर आपकी मल्टीपल वेबसाइट्स है तो, नहीं तो ऑटोमेटिकली आपकी वही वेबसाइट शो करेगी। और उसके बाद आपने कवरेज में जाना है और यहाँ पर आप देखेंगे एरर वन इशू मेरी वेबसाइट में शो कर रहा है। हो सकता है आपके में 10, 15, 20 या फिर 0 भी हो सकते हैं। तो जो एरर दिखाई दे रहा है वो यहाँ पे मेंशन करा है कि एक्चुअल में एरर है क्या। अगर आपको वो एरर सॉल्व करना आता है तो उसे ज़रूर करें, अगर नहीं करना आता तो आप YouTube में जाके सर्च कर सकते हैं, नहीं तो मेरे चैनल में आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन मिल जाएंगे। अब चलते हैं अपने थर्ड पॉइंट की तरफ। जब आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा और जिस domain name पे आप फिर से अप्रूवल लेना चाहते हैं फ्रेंड्स, उस वेबसाइट में आप फिर भी डेली पोस्ट डालते रहे। डेली नहीं डाल सकते तो हर सेकंड या थर्ड डे में जो भी आपका प्रोसेस है आप उसे फॉलो ज़रूर करें। अगर आप वीक में फोर पोस्ट डाल रहे हैं उसके अंदर तो उसको आप बाद में भी कंटिन्यू रखें, उसको ब्रेक बिल्कुल भी ना करें। उससे होगा क्या, आपकी वेबसाइट में रेगुलर ट्रैफिक आता रहेगा और गूगल को लगेगा कि इसमें ऑर्गेनिक ट्रैफिक अभी भी आ रहा है और आप इसमें अभी भी एक्टिव है। इस चीज़ को आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करना ये सोच के कि गूगल एडसेंस का अकाउंट सस्पेंड हो चुका है तो इसमें पोस्ट डाल के हम क्या करेंगे। ये गलती बिल्कुल मत करना। आपकी वेबसाइट में ऑर्गेनिक ट्रैफिक भी आना चाहिए और आपको रेगुलर पोस्ट भी डालनी चाहिए। अब चलते हैं अपने फोर्थ पॉइंट की तरफ। अब इसमें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपका जो प्रीवियस गूगल एडसेंस का ईमेल नेम और उसमें जो आपने मोबाइल नंबर डाला था, सेकंड टाइम जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको वो सारी डिटेल्स बिल्कुल नहीं डालनी। आपको अपने फैमिली मेम्बर का ही नेम डालना है, उन्हीं का ही बैंक अकाउंट नंबर डालना है, उन्हीं का ही मोबाइल नंबर डालना है और ईमेल आईडी भी उन्हीं के नाम से आप बना के डाल सकते हैं। इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें। अगर आपको किसी भी तरह की कोई कन्फ्यूजन है कि सेकंड टाइम में हम गूगल एडसेंस का अकाउंट किस तरह से क्रिएट करेंगे, तो उसके ऊपर भी मैंने ये लास्ट वीडियो बनाया था कि how to create Google AdSense account. आप इस वीडियो को मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। इस चीज़ का आपने ज़रूर ध्यान रखना है, गलती से भी आपने पुरानी डिटेल्स नहीं डालनी तो उसमें आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा कि अब आपके अकाउंट में तो पैसे नहीं आएंगे, हाँ जो आपके फैमिली मेम्बर है, ब्रदर सिस्टर मदर फादर जो भी है, उन्हीं के अकाउंट में पैसे जाएंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। अब चलते हैं अपने फिफ्थ पॉइंट की तरफ, जो बहुत मेजर पॉइंट है और जिसका ध्यान आपको सबसे ज़्यादा रखना है। ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना कि आज आपका गूगल एडसेंस का अकाउंट सस्पेंड हुआ और कल आपने फिर से उसे अप्लाई कर दिया। जब भी हम अपनी नई वेबसाइट बनाते हैं उसके अंदर जो टर्म्स एंड कंडीशन फॉलो करते हैं और कम से कम उसके एक या डेढ़ महीने के बाद हम अप्लाई करते हैं, जिससे अप्रूवल जल्दी से जल्दी मिल जाए। ठीक उसी चीज़ को हमने फॉलो करना है। जो भी गाइडलाइंस है, जो टर्म्स एंड कंडीशन है, उसको डेफिनेटली आप पहले फुलफिल कर चुके होंगे, तभी आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिला है। पर सेकेंड टाइम में भी आपको जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी। कम से कम आप एक डेढ़ महीने के बाद फिर से अप्लाई करेंगे तो उसमें चांसेस आपके बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। पेशेंस आपको रखने पड़ेंगे, एक हफ्ता, दस दिन या पंद्रह दिन, ये गलती आप बिल्कुल भी ना करें। जल्दबाजी आपको नुकसान दे सकती है, तो इसलिए आप एक डेढ़ महीना रुके, उसके बाद अप्लाई करें। ये पांचों टिप्स को फॉलो करेंगे तो फ्रेंड्स आपके चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाएंगे कि सेम डोमेन नेम में बिना मेहनत करे फिर से आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाए। एटलीस्ट आप इस चीज़ के लिए ट्राई कर सकते हैं कि अगर आपको दोबारा वेबसाइट बना के नया डोमेन परचेज करना है, सब कुछ नया करना है, तो उससे तो बेटर है आप एक महीना और इंतज़ार करके इस चीज़ को ट्राई ज़रूर करें। बाकी डिसीजन लेना आपका काम है, मैं किसी भी बात की गारंटी नहीं लूँगा। आए दिन गूगल एडसेंस का कोई ना कोई एल्गोरिदम आता रहता है जिसकी वजह से कुछ मेजर चेंजेस आते रहते हैं। तो एट प्रेजेंट ये चीज़ें ज़रूर काम कर सकती है, तो इसको आप अगर फॉलो करना चाहते हैं तो ज़रूर करें, बाकी डिसीजन आपका है। आई होप फ्रेंड आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।